हसीन जहां की मांग कोट ने ठुकराई 7 लाख नहीं केवल बेटी को 80,000 रुपए प्रतिमाह देंगे मुहम्मद शमी क्रिकेटर मुहम्मद शमी को बंगाल की अलीपूर कोट से राहत मिली है शमी और उनके पतनी हसीन जहां के बीच पिछले काफी समय से विवाद चल रहा है बंगाल की अलीपूर अधालत ने शमी को राहत देते हुए उनके खिलाफ पतनी हसीन जहां की गुजारा भते की मांग को खारिज कर दिया है हसीन जहां ने शमी से सात लाक रुपे प्रतिमाहा गुजारा भते की मांग की थी जिसे कोट ने खारिज कर दिया है केवल बेटी को देंगे गुजारा भता बंगाल की अलीपूर कोट ने मोहमद शमी की पतनी हसीन जहां के उस दावे को खारिज कर दिया है जिसमें उन्होंने अपने पती से 7 लाख रुपए गुजारा भत्ते की मांग की थी हाला कि जज नेहा शर्मा ने शमी को बेटी के लिए गुजारा भत्ता देने का आदेश दिया है शमी को हर महीने बेटी के रखरखाव के लिए 80,000 रुपए देने होंगे कोट ने खारज की हसीन जहां की मांग शमी के वकील ने कहा कि शमी शुरुआत से ही बेटी के रखरखाव के लिए गुजारा भत्ता देने को तयार है हाला कि शमी ने अपनी पत्नी को गुजारा भत्ता देने से इंकार कर दिया क्यूंकि उन्होंने मॉडलिंग और एक्टिंग करना शुरू कर दिया है शमी की तरफ से दी गई दलील पर हसीन के वकील ने कहा कि वो अपना करियर बनाने की कोशिश कर रही है गुजारा भत्ते की मांग खारिज होने के बाद हसीन अब उच्छ नयायले में जाने की योजना बना रही है हसीन जहान ने पती से मांगे थे 10 लाक हसीन जहान ने मुहम्मद शमी पर माच में घरेलों हिंसा समेत कई इलजाम लगाए थे हसीन ने शमी पर कई लड़कियों से अफियर और उनके परिवार पर जहां को मारने की कोशिश करने के गंभीर आरोप लगाए थे अप्रेल में हसीन ने कोट में या चिका दाखिल कर 10 लाक रुपए के गुजारा भत्ते की मांग की थी उन्होंने अपने लिए 7 लाक और बेटी के लिए 3 लाक रुपए मांगे थे